आज की डेट में थोड़ा सा अलग एक प्रचलन है, आ, आपका टैलेंट जो है थोड़ा सा कम देखा जाता है, पॉपुलैरिटी ज़्यादा देखी जाती है। आप पॉपुलर है, ये लो आपको इतना पैसा। अच्छा नहीं हो पॉपुलर, आप बहुत अच्छा गाते हो, पॉपुलर नहीं हो तो इतना पैसा। प्लीज़ हमें प्रोग्राम के लिए मौका दो, प्लीज़ स्टेज पे चढ़ना है, एक गाना गाना है। तो बीच में ऐसा भी समय आया जब मुझे लगा गाना बजाना छोड़ो यार, दिमाग खराब हो गया। तो हम लोगों ने एक साल तक रूम का रेंट नहीं दिया क्योंकि हमारे पास पैसे ही नहीं होते थे। घर से हमें मांगने में ऐसा लगता था कि नहीं यार अब क्या बार बार मांगना। और आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि वो मेरे फॉलोअर्स ही नहीं है, वो वो मेरा अकाउंट लगभग पाँच महीने पहले हैक हो चुका है, कोई और ही ऑपरेट कर रहा है कि पैर मुड़े हुए हैं और अगर आपको इनको भगाना है तो उनकी जो बाल है वो उसमें गांठ मार दीजिए, कुछ ऐसी चीज़ें।
हम्म हम्म हम्म
नीचे पैरों की ओर देखा तो पैर वाकई मुड़े हुए थे।
हम्म। मुझे लगता है हमारी जो ऑडियंस है, इतना पर्सनल इंटरेक्ट होने का मौका मुझे लग रहा है उनको पहली बार मिलेगा।
बेसिकली फोक नोट का आइडिया ये था कि मॉडर्न फोक नोट को आ,
So guys, welcome again to the Limitless Talk. आज हमारे साथ हैं ac bhardwaj. तालियां।
<laughs>
नमस्कार एसी भाई, कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया Nitish, और आपको बहुत ज़बरदस्त काम करते हुए देखते हुए जो है बहुत मज़ा आता है हमेशा से ही। नॉर्मली मैंने डांसिंग करते हुए आपको ज़्यादा देखा है कि आप बोले बिना ही लोगों को जो एंटरटेन करते हैं बेसिकली अपनी डांसिंग से, तो उसमें देखा तो मेरे लिए नया एक्सपीरियंस होने वाला है वाकई आपके साथ।
जब आप इस सिंगिंग लाइन में आए तो उससे पहले की जो आपकी बचपन की जो जर्नी है उससे थोड़ा सा बताओ आप।
तो मेरी जर्नी ऐसी थी कि मुझे कभी पता था नहीं कि मैं कभी जाऊंगा इस फील्ड में। तो वही शैतानी वाला दिमाग, और मुझे आज भी स्कूल की कुछ एक बातें याद है कि जब मैं स्पेशली शॉप में जाता था, बहुत नुकीले जो जूते हैं वो लेने के लिए जाते थे हम, क्योंकि हम किक किक खेलते थे स्कूल में।
हम्म
हमारे आदत रहती थी कि खाली पीरियड है तो हम लोग बाहर निकल के और एक दूसरे को अब किक मारनी थी हमने और बचना था एक दूसरे की किक से। तो हम बहुत खेले हैं ग्राउंड में, धूल मिट्टी के बीच में बहुत रहे हैं, और गांव का माहौल वैसे भी था। तो मैं स्पेशली सबसे ज़्यादा जो मैं मिस करता हूँ वो मोमेंट है, अच्छा मैं ऐसा था पहले यार, क्योंकि नॉर्मली अब मैं उन चीज़ों को याद करता तो मुझे लगता नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैं ऐसा कैसे हो सकता हूँ, क्योंकि अब शायद थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल हो जाता है आदमी, थोड़ा सा ज़्यादा अनुभव हो जाता है, तो हमें लगता है कि वो चीज़ें बेवकूफ़ी हम करते थे, लेकिन उस समय के हिसाब से उन मोमेंट्स को हम आज भी याद करते हैं।
हम्म हम्म।
तो काफ़ी चंचलता भरा जो एक बचपन रहा है। और उसके बाद हम लोग निकले स्कूल टाइम में, काफ़ी ज़्यादा अनुभव रहा है कि मैंने बाल सभा आप सब लोग जानते हैं वो।
स्कूल में आप मतलब एक देखो, एक तो होता है फ्रंट बेंचर, एक होता है बैक बेंचर, और एक था मेरे जैसा जो मीडियम में था।
हाँ।
तो भाई आप कौन से वाले उनमें से थे?
आ, मैं हमेशा ही प्रेफर करता था मतलब आगे बैठना, और उसका रीज़न ये था कि आ, मुझ पे जो मेरे टीचर्स है बहुत ज़्यादा भरोसा करते थे कि नहीं ये जो भी है ये बोल देगा, कुछ ना कुछ कर लेगा। और आपको जानकर बहुत अच्छा लगेगा कि आ, मेरा अनुभव ये कहता है कि जब भी मेरे एग्ज़ाम्स हुए, मेरा कोई भी टेस्ट हुआ या कोई भी जो चीज़ मुझसे पूछी जाती थी, मैं उसका गलत जवाब दूँ या सही जवाब दूँ, मैंने हमेशा जवाब दिया है और उसके लिए मुझे अप्रिशिएट किया गया हर बार।
कॉन्फिडेंस। तो आपने मतलब पहला गाना आपने स्कूल में गाया था?
हाँ, सबसे पहला मेरी ज़िंदगी का मेरा जो गाना है वो मैंने स्कूल पे में गाया था। बाल सब आप सब लोग जानते हैं, सैटरडे के दिन आ, हमारे यहाँ तो होती थी, आपका पता नहीं, आपका अलग अलग हिसाब किताब है हर जगह, लेकिन हमारे यहाँ हर सैटरडे को लंच के बाद क्लासेस लगती नहीं थी। और लंच के बाद जो दो तीन घंटे का समय रहता था, उसमें क्या है, अपनी अपनी जो आपकी जो चीज़ें हैं, स्पेशलिटी है जो हर आदमी की, उनको हम लोग क्या करते थे, उनको दिखाते थे। चाहे वो गाना गा लिया, कोई डांस कर देते थे, तो उनको पूरे जो स्कूल के सामने है एक हॉल में या किसी ग्राउंड में खड़ा होकर वहाँ पे परफॉर्म करते थे। आते हैं परफेक्ट।
पेरेंट्स की तरफ से आपको फुल सपोर्ट था ना?
हाँ, फुल सपोर्ट था, बस पैसों की तंगी हमेशा रहती थी, तो इसलिए वो कहते थे तू जो मर्जी कर ले, बाहर निकल, जो तूने करना है वो कर ले, हमारी उनसे रोक टोक नहीं है, हम पैसों के मामले में आपकी हेल्प नहीं कर सकते, क्योंकि फाइनेंशियली इतनी ज़्यादा सपोर्ट नहीं थी और क्योंकि था ही नहीं जब, तो इसलिए सारी चीज़ें मैंने खुद से क्रिएट की और ब्लेसिंग्स रही हैं पेरेंट्स की।
हम्म। उस समय तो बिल्कुल।
और सबसे पहली जो मोटिवेशन वो यही थी कि उन्होंने मुझ पे भरोसा किया कि तू निकल बाहर, तू जो करना चाहता है तू कर ले।
हम्म।
तो इसलिए जब मैं बाहर निकला उसके बाद जो कॉन्फिडेंस है, फिर तो आधी चीज़ें हमारा जो कॉन्फिडेंस है हमसे करवा देता है कि यार जब पेरेंट्स हमें किसी काम के लिए रोक नहीं रहे हैं, सबसे बड़ी समस्या तो यही रहती है कि आपके पेरेंट्स आपको रोक रहे हैं, आपका कोई रिलेटिव रोक रहा है, आपको दिक्कत आ रही है कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, लेकिन आपको जब खुली छूट है तो आप अपने लेवल पर कर दें।
हम्म।
लेकिन माइंड में एक चीज़ रहती थी कि मेरी वजह से मेरे पेरेंट्स का सर कभी नीचा ना हो, और यही प्रयास रहता था। और आज आप सब लोगों के सामने अच्छा लगता है जब आपके नाम से आपके पेरेंट्स को जाना जाए।
आपका जो ग्रैंड पॉपुलैरिटी थी, उस पॉपुलैरिटी होने से पहले भी आप पॉपुलर थे, और उस समय की जो लाइफ थी वो अब से कितनी डिफरेंट थी?
नहीं Nitish, मुझे ऐसा लगता है कि जो ज़िंदगी का फेज़ है ना वो थोड़ा चेंज होता रहता है, और मुझे लगता है हर दिन एक नई शुरुआत होती है हर किसी के लिए। और आज हम कुछ और कर रहे हैं, कल की मॉर्निंग में कुछ अलग हम करने की आशा के साथ उठते हैं और हम हमें लगता है कुछ और डिफरेंट करते हैं चीज़ें। तो सबकी लाइफ में ये वाला फेज़ आता है। और मैं बिल्कुल प्राउडली ये बात कहना चाहता हूँ कि जितने कार्यक्रम मैंने किए हैं स्टेज शोज़, उतने शायद किसी ने नहीं किए होंगे अगर क्वांटिटी के हिसाब से देखे जाएँ तो।
True true true.
उसके बाद क्योंकि मैं दिन में कहीं और, रात में कहीं और, अगले दिन एक एक दिन में तीन तीन कार्यक्रम हमने किए हैं, लेकिन पैसों के रूप में कभी मुझे रिवॉर्ड नहीं मिला उन चीज़ों का, क्योंकि पेमेंट्स बहुत कम रहती थी। क्योंकि आपको पता है कि आज की डेट में थोड़ा सा अलग एक प्रचलन है, आ, आपका टैलेंट जो है थोड़ा सा कम देखा जाता है, पॉपुलैरिटी ज़्यादा देखी जाती है कि आप कितने ज़्यादा फेमस हो, आप अच्छा गाओ बुरा गाओ डजेंट मैटर, लेकिन आप पॉपुलर कितने हो लोगों के बीच में, कितने लोग आपको जानते हैं, उस हिसाब से आपको आंका जाता है, आपको जो पैसे हैं वो इस हिसाब से दिए जाएंगे कि आप पॉपुलर हैं, ये लो आपको इतना पैसा मिलेगा। अच्छा नहीं हो पॉपुलर, आप बहुत अच्छा गाते हो, पॉपुलर नहीं हो तो इतना पैसा, मतलब ये ऐसा होता था।
पॉइंट.
और ऐसा हमारे साथ भी होता था कि फिर मुझे धीरे धीरे समझ आया कि यार पॉपुलैरिटी के साथ जो चीज़ें चलती है, और आपने एक कहावत ज़रूर सुनी होगी कि कहते हैं कि आप अपना काम करते रहो, पैसा आपके पीछे पीछे भागता हुआ आएगा।
तो ये मैंने इस चीज़ को आपके अपने सामने साकार होते हुए देखा है बेसिकली। तो इसका रीज़न ये था कि मैंने कार्यक्रम किए, मैंने कभी भी लालच नहीं किया कि मुझे हज़ार रुपये मिल रहा है, पंद्रह सौ मिल रहा है, मैं बस शोज़ करता रहा। उससे क्या है, आप कह रहे थे कि मेरी ये पॉपुलैरिटी से पहले भी एक छोटी सी पॉपुलैरिटी थी, वो वो बेसिकली मेरा फ़ैन बेस था जो कि मैंने तैयार कर किया था ग्राउंड लेवल पे।
थी, यस,
मैं जो गांव-गांव में जगह-जगह जाके मैंने जो मंच संचालन किया या थोड़े-थोड़े गाने परफॉर्म किए थे, उसकी वजह से लोग जानते थे कि हाँ एक है लड़का जो गाता है। तो नाम नहीं भी पता था, लेकिन ऐसा पता था कि एक लड़का है जो आता था, चाहे किसी सिंगर का नाम लीजिए कि उनके साथ आया था या कहीं और, लेकिन मैंने अपनी एक छाप छोड़ने की कोशिश की कि मुझे जितना मौका मिल रहा है स्टेज पे मैं वो अपनी छाप छोड़ दूं, ताकि दस में से एक आदमी जरूर देखे भाई एक आदमी आया था बीच में, उसने कुछ अलग चीज़ की थी, उसने कुछ अच्छा किया था, और वो याद रखे, वो मेरे फैन में जुड़ता रहे।
हाँ हाँ,
तो उसके बाद ऐसे से धीरे धीरे मैंने शुरू किया। तो मैंने बेसिकली ग्राउंड लेवल पे गांव-गांव में जाके छोटे छोटे कार्यक्रम करते मैंने एक बेस तैयार कर दिया था अपना। और उसके बाद मुझे पता था कि जब मेरा टाइम आएगा और मेरी बारी आएगी कि मुझे अब अपने आप को सामने लाना है, तो ये जो लोग हैं छोटे छोटे एरियाज़ में जो मैंने कमा रखे हैं बेसिकली, उनका मुझे सपोर्ट मिलेगा। मुझे याद है मैंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू नहीं किया था, मुझे यूट्यूब का कुछ पता नहीं था। और मुझे याद है जब मैं कुल्लू में पहली बार Nitish से मिला था, इनकी टीम से मिला था, तो इन लोगों के मिलियंस में व्यूज़ होते थे और हमें ऐसा लगता था कि कैसे आते हैं मिलियंस में व्यूज़, क्योंकि मुझे याद है आप लोग प्रैंक्स किया करते थे और बहुत अच्छे लेवल पे आप उस टाइम काम किया करते थे और मिलियंस में आपके व्यूज़ होते थे, तो बड़ा प्राउडली हम कहते थे नहीं यार ये जो लोग हैं इनको हम जानते हैं, क्योंकि आप लोग खुद इतने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स पे परफॉर्म करके आए थे। लेकिन हाँ, आप लोगों ने हमें रिस्पेक्ट दी कि नहीं भैया यार ऐसा करो। आप लोग हमसे पूछते थे, हमारी ज़िंदगी का अनुभव पूछते थे और हम लोग शेयर करते थे चीज़ें।
यस,
उसके बाद चीज़ें सामने आई, कुछ आपसे सीखने को मिला, कुछ हमसे सीखने को मिला किसी और को, तो ये चीज़ें चलती रहती है। धीरे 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 जो जर्नी है, मैं सारे जो एक टीम अपनी बनाता गया बेसिकली अपने बातचीत के तरीके से, बिहेवियर से। मुझे पता था कि मैं ज़ीरो से ग्रास रूट से उठे हुए हम लोग गांव में रहते हैं, तो हमें वो ज़िंदगी पसंद ही नहीं है कि फू फा करके कॉलर उठा के आप मार्केट में आ जाओ। हमें आज भी अपनी वही लाइफ पसंद है कि हम ज़मीन से जुड़े रहना चाहते हैं हमेशा ही। और मैं चाहता हूँ जब भी कोई आदमी मुझसे बात करे, मुझसे मिले, तो उसे पता हो कि नहीं ये वही बंदा है जो पहली बार मिला था। हम जितने मर्जी आए, हमारा कोई फैन बेस ही नहीं था, लेकिन उसके बाद हमने अगर आज छः लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स अर्न किए हैं, सोशल मीडिया पे इतनी फॉलोइंग है, तो उसका उसके बाद भी हम वहीं पे रहना चाहते हैं जहाँ पे हम हैं। हम चाहते हैं कि जब भी आज भी अगर हमारे फ्रेंड्स या फैंस हमसे मिले तो उनको कभी भी ये महसूस ना हो कि नहीं यार ये कोई और बंदा है जिससे हम मिल रहे हैं, उनको वही लगे ये वही आदमी है, सिर्फ थोड़ी सी अचीवमेंट्स जो है वो बढ़ गई हैं। तो ये चीज़ें रहती थी। और उसके बाद वहाँ पे वो बहुत डिफरेंट एक चीज़ थी, वो स्ट्रगल ज़्यादा था। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरा स्ट्रगल बहुत ज़्यादा था, लेकिन हर एक इंडिविजुअल के लिए उसकी लाइफ में स्ट्रगल का अलग एक इंपॉर्टेंस है, अलग एक फेज़ है, अलग एक तरीका है। ठीक है, किसी की लाइफ में स्टार्टिंग से ही इतने चैलेंजेस आ जाते हैं कि नहीं पेरेंट्स का सपोर्ट नहीं है, फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं है, कुछ और दिक्कतें आ जाती हैं, या कोई अकेला पड़ जाता है, बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं।
तो किसी की लाइफ कुछ और तरीके से चैलेंजेस लाती है, तो अलग अलग चैलेंजेस रहते हैं, लेकिन चैलेंजेस आते सबके हैं। डिपेंड करता है कि आप उनसे किस तरह से उभरते हैं, उनसे कितना कर सीखते हैं, आप उनसे कितना समझते हैं चीज़ों को। कि बेसिकली ये जो चैलेंजेस हैं ये आप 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 रास्ते में चलते रहो, अगर पचास कांटे हैं उन कांटों को आप साइड करते हुए करते हुए निकालते अगर आप निकल रहे हो तो आपको पता है कि पचास कांटों के बाद आगे फूल आने वाले हैं।
समझते हैं।
अगर आपको पहले से पता होगा तो सब लोग आगे निकलेंगे और कांटे निकालते रहेंगे। इसलिए तो ज़िंदगी इतनी मुश्किल बनाई गई है कि आपको कांटे ही दिए गए हैं पहले, ताकि आपको वो सर्वाइव करने का एक मौका मिले कि आप देखो आप चैलेंजेस को किस तरह से फेस करते हो, और उसके बाद आगे फूल ही फूल है। और ये मैंने खुद महसूस किया है। और इतने सारे चैलेंजेस, मतलब सोचिए दस रुपए का इम्पोर्टेंस वो आदमी समझ सकता है जिसको मतलब वाकई उसके लिए लड़ना पड़ा है, जूझना पड़ा है।
हम्म।
मैं हर बार हर इंटरव्यू में ये बात ज़रूर कहता हूँ कि मतलब मेरी लाइफ में ऐसे ऐसे चैलेंजेस आए हैं कि मैं रामपुर में पढ़ा हूँ और वहाँ पे मेरी ग्रेजुएशन हुई है, तो वहाँ पे मैंने एक्सपीरियंस किया कि नहीं, एक साल मैंने रूम का रेंट ही नहीं दिया। हम लोग, मैं और मेरे एक मित्र हैं अरुण जी, हम साथ में रहे एक साल रूम में। तो हम लोगों ने एक साल तक रूम का रेंट नहीं दिया क्योंकि हमारे पास पैसे ही नहीं होते थे। घर से हमें मांगने में ऐसा लगता था कि नहीं यार अब क्या बार बार मांगना, और घर जाना भी मुश्किल हो जाता था क्योंकि घर के लिए बीस रुपए किराया लगता था, और अगर हमारे पास दस है तो कंडक्टर महोदय हमें पाँच सात किलोमीटर पहले उतार देते थे कि आपका किराया ख़त्म होता है, आपको यहाँ उतरना पड़ेगा। उसके बाद सैटरडे को आप चार पाँच बजे के बाद कॉलेज ख़त्म होते होते हुए आपको पच्चीस किलोमीटर की जर्नी करनी है, दस किलोमीटर पहले आपको उतारा जा रहा है। एक तो पहले ही आप छः बजे पहुंच रहे हो, उसके बाद एक एक डेढ़ घंटे का आपको पैदल सफ़र करना है, फिर आप अगले दिन वापस आ रहे हो कॉलेज, तो वो बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हो जाते थे। तो मैंने मतलब वो देखा है वो स्ट्रगल की दस रुपए का इम्पोर्टेंस। कई बार हम, मैं कह रहा हूँ इस इसमें एक और किस्सा हुआ था, नए नए हमने कपड़े लिए थे, हम सस्ते सस्ते कपड़े लेते थे बहुत सारे, तो मैंने क्या किया वो बाल्टी में डाल दिए वो, और किराया ना मांग दे कहीं मकान मालिक, तो इसलिए हमने क्या किया पाँच छः दिन हम आए ही नहीं, और बाल्टी में कपड़े डाल रखे, ढक्कन लगाया, और नए कपड़े सिर्फ एक दो बार पहने, हमें लगा पहनेंगे बढ़िया, पाँच छः दिनों में एक ही कपड़ों में घूम रहे हैं। जब वापिस आए रात को तो हमने देखा कि हमारी बाल्टी की जो बाल्टी का ढक्कन है वो दो फुट ऊपर आया हुआ है हवा में, मतलब वो कपड़े फूल गए हैं और इतनी गंध उससे चल रही है।
फूल गए कपड़े,
तो मैंने जो हमारी कलची रहती है खर्ची के बैग बैग से वो डंडे से कपड़े ऐसे उठाए और कपड़े वो ना टूट रहे हैं, मतलब वो सड़ गए थे अंदर, और फिर हम वैसे ही बाल्टी बंद करके उसको नाले में डाल दिया हमने।
टूट रहे हैं।
ये दोनों ही कंपैरिजन आपने पूछे थे बेसिकली कि क्या है, तो आज और तब में इतना फ़र्क था, वो चैलेंजेस ज़्यादा थे।
क्या था?
अब ज़िंदगी आसान हो गई है कि अब आपको फ़ोन कॉल्स करके ये नहीं बोलना पड़ता प्लीज़ हमें प्रोग्राम के लिए मौका दे दो, प्लीज़ स्टेज पे चढ़ना है, एक गाना गाना है, एक ही गाएंगे बस पाँच मिनट, प्लीज़ टांगे नहीं पकड़नी पड़ेगी। अब लोग आपकी कद्र करते हैं।
कद्र करते
लोग आपको बुलाते हैं, सर प्लीज़ आपको आना पड़ेगा, एक गाना गा लीजिए। अब उल्टा हो गया है, अब लोग रिक्वेस्ट, प्लीज़ एक गाना गाओ, बस एक ही गाना गाना हमने बाकी, तब मैं प्लीज़ एक गाना हमने गाना है।
अब उल्टा हो गया। हाँ।
तो अब चीज़ें बदल गई हैं, बस ये डिफरेंस हुआ है। अब जो पंद्रह सौ रुपये हैं वो बढ़ के अब इन लैक्स हो गया काम।
हम्म।
वो मैंने नहीं किया, वो लोगों ने ब्लेसिंग्स दिया कि हाँ आप डिज़र्व करते हो, आपसे हम अब चाहते हैं कि आप, आप सामने आओ। मैंने स्टार नाइट्स करना शुरू कर दी। जिन जगहों पे हम एक एक गाने के लिए तरसते थे, आज वहाँ पे हम मेन स्टार नाइट में परफॉर्म करते हैं और लोग क्रेजी हो जाते हैं कि नहीं हम आए। तो ये जो प्यार देखते हुए ये डिफरेंस आया है। लेकिन अब थोड़ा आसान है ना। लेकिन आसान क्यों हुआ है? क्योंकि आपने वो स्ट्रगल पीरियड देखा है और उसको एंजॉय करा है और उसको चीरते हुए आप अब यहाँ पहुँचे। अब आपने देखा इस दरवाजे के पीछे तो फूल भरे हुए थे, आपने वो कांटे चुभ हुए हैं, चुभने दिए हैं, उनको स्ट्रगल को निकाल के निकाल के अब आप दर्द से कराते हुए हार की सिचुएशन में पहुंचते पहुंचते, बीच में ऐसा भी समय आया जब मुझे लगा गाना बजाना छोड़ो यार, दिमाग ख़राब हो गया है।
हाँ।
मैंने बीस पच्चीस गाने, मैं गाने लिखता भी था, मैंने बहुत सारे अपने दोस्तों को गाने दिए, लिखे हैं, गाए हैं, कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
मुझे लगा कि जो लोग पॉपुलर है वही पॉपुलर है, और मुझे डायरेक्टली बोला जाता था भाई जो स्टार बन गए वो स्टार है, इनके अलावा कोई और स्टार नहीं बन सकता, कोई और सिंगर नहीं आएगा सामने। तो और हम डिमोरलाइज होकर यार नहीं चल रहे गाने, छोड़ो कुछ और करते हैं।
हम्म।
क्योंकि एक टाइम पे आके जब घर वालों ने आपको छूट दे रखी है, वो भी फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, कहाँ है आउटपुट, क्या कर रहे हो आप इतने टाइम से, क्यों नहीं है रिजल्ट, आप कह रहे थे आप करोगे, पैसा आया कहाँ है, क्या है, जॉब करो, ढूंढो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मतलब बाद में वो प्रेशर्स आने लगते हैं, नहीं भी बोलेगा कोई तो आपको खुद महसूस होता है भाई हम हम क्या कर रहे हैं। एक टाइम पे आके पाँच साल दस साल एंजॉय कर लो, उसके बाद आपको लगेगा आप क्या कर रहे हो बेसिकली, क्या है बैकअप, क्या है आपके पास, क्या किया है आपने।
हम्म,
तो ये चैलेंजेस आते हैं। तो इसलिए अब जब आपने वो स्ट्रगल पीरियड देखा है, आज मज़ा आता है।
देखा है।
आज आप जाओ सामने, आप लोग, आपको लोग मिल रहे हैं, गाड़ियाँ रोक के आपको मतलब अभिवादन कर रहे हैं लोग, आप आपसे मिल रहे हैं, आपसे फ़ोटो करवा रहे हैं, आपको पैसा दे रहे हैं कि नहीं आप आइए, हम आप जो पैसा मांगोगे हम शो करवाएंगे।
हम्म।
ये अब इसके लिए वो स्ट्रगल था और ये समझने में टाइम लगता है, और जिसको समझ आ गई बात और जो स्ट्रगल पीरियड झेल लिया वो उसकी बल्ले बल्ले हैं, और जिसने नहीं झेली तो
हम्म, बिल्कुल भाई, बिल्कुल। हम्म, मुझे लगता है आपने बहुत बहुत बड़ी बात, आपने अपने लाइफ का जो बड़ा एक्सपीरियंस शेयर किया ना, मुझे लगता है ये जिसको समझना होगा वो इंसान समझ आएगा। और
मुझ, मुझे लगता है Nitish ना, ये ये जो समझ है ना, खेल समझ का ही है।
हम्म।
हर किसी की लाइफ में आपने सुना होगा अक्सर कि मतलब बहुत सारे लोग कहते हैं कि जितनी चादर है उतना पैर पसारो।
उतना पैर। हम्म।
और बहुत सारे लोग इसको अब आज की जनरेशन का कैसा हो गया कि अगर हमारे पैर बड़े हैं तो क्यों ना चादर ही बड़ी की जाए।
हम्म।
दो फेज है, तो मुझे मैं दोनों से ही सहमत हूँ।
दो फेज।
बेसिकली जब आपका वो स्ट्रगलिंग पीरियड है, जब वाकई आपके पास पैसों का अभाव है, आपको लग रहा है कि दस रुपए की जो चीज़ है वो मुझे इसके अंदर ही कंक्लूड करनी है, तो मैंने दस रुपए में मुझे मैनेज करना है, तो आप वो चादर उतने में ही मैनेज करना पड़ेगा। और आपको आपने कर दिया तो अब आप सौ रुपये दे सकते हो, चादर नहीं ले लो, लंबी करो चादर मतलब। लेकिन वो सौ रुपये कैसे आएगा? जब आपने दस में मैनेज करना सीखा है तभी तो सौ आ रहा है।
राइट।
<laughs> अब आप अगर दस में मैनेज करना नहीं सीखे हो, आप बोलो नहीं चादर ही बड़ी कर लेते। चादर कहाँ से बड़ी करेगा भैया, जब तुम दस रुपए में छोटी चादर में मैनेज नहीं कर पा रहे हो तो कैसे बड़ी चादर खरीद कहाँ से लोगे?
हम्म।
वो पैसा कहाँ से आएगा बड़ी चादर करने के लिए?
हम्म।
बड़ी चादर भी तो करनी पड़ेगी ना।
यस।
तो इसलिए वो दस में मैनेज किया, फिर आपने बारह में मैनेज किया, पंद्रह में मैनेज किया, धीरे धीरे चादर बड़ी करते रहे।
हम्म। आ गया। हम्म।
अब आप हजार रुपए की चादर ले लो, आपका शरीर पाँच फुट का है, आप पचास फुट की चादर ले लो, दस तरह से लपेट दो, अब आपके हाथ में।
हम्म।
तो ये बेसिकली वो दस रुपए की इंपॉर्टेंस है कि वहां से शुरू करो तब यहाँ पहुंचोगे मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल। पॉइंट। बिल्कुल सही भाई।
<laughs>
भाई आपका जो टर्निंग पॉइंट रहा था वो कौन सी वीडियो से रहा था? मॉडर्न फोक नोट से?
हम्म।
तो उसके बारे में थोड़ा सा बताओ कि जब वो क्या हुआ था उसमें, वो मिलियंस व्यू आ गए थे, उसके बाद कैसा महसूस हुआ था आपको एकदम से कि नहीं यार आप चाहते थे कि जो आपने सोचा था कि आपने सोचा था कि ये मिलियंस में जाएगी, ये पूरा विजन आपने पहले से बना रखा था या आपको कुछ आइडिया नहीं था कि आपने बस किया था थोड़ा सा?
नहीं, एक्चुअली मुझे पता क्या है, दरअसल ऐसा कहते हैं जब जिंदगी में कुछ बड़ा होता है ना तो डिसाइड करके नहीं होती हैं चीज़ें।
हम्म। हम्म।
हम लोग मतलब कुछ डिसाइड कर दें, आप लोग तैयारियां कर दो कि हमें ऐसा करना है और ब्लास्ट होगा। तो मेरा एक्सपीरियंस ये बोलता है आप जितना सोचते हो उसका पच्चीस परसेंट भी अगर आप कर लेते हो ना तो आपके लिए वो बड़ी बात है। तो मेरा अनुभव तो ये बोलता है कि मैं मुझे कुछ पता ही नहीं था एक्चुअली।
अच्छा।
तो दरअसल मैं नॉर्मली ऐसे गाने वाने गाता रहता था, गाने पीटते रहते थे। आ, मैंने आपको बताया कि मुझे एक समय पे ऐसा लगने लग गया था कि यार छोड़ दो गाना वाना, मैं फ्रस्ट्रेट हो गया था कि नहीं। नॉर्मली मतलब मैं, मैं मुझे गुस्सा नहीं आता ना, मैं तंग होता हूँ। अगर मैं होता भी तो अपने अंदर ही मैं डिसीजन ले लेता हूँ मुझे क्या करना है और मैं कर लेता हूँ।
हम्म।
तो उसके बाद मैं ज़्यादा शेयर नहीं करता, नहीं यार मैं फ्रस्ट्रेट हो गया, मुझे ऐसा करना है, क्योंकि मुझे लगता है कि आप जो समझ रहे हैं अपने लिए वो शायद आपको लेकर दूसरा आदमी ना समझे, हो सकता है आपके पहलू को वो गलत तरीके से रिप्रेजेंट करे, तो इसलिए इसलिए मैं नहीं ज़्यादा शेयर करता था। तो मैं अपने अंदर ही मैं डिसीजन लेता था। मॉडर्न फोक नोट क्या है बेसिकली, वो आइडिया काफ़ी टाइम पहले वो मुझे लगा कि यार मैंने अपने लोकल डायलेक्ट्स में जो जहाँ से मैं हूँ वहाँ के गाने गा लिए, मैंने कोशिश किया कि कुछ और ट्राई किया जाए वहाँ। तो फिर मेरे माइंड में आया कि ये तो एरिया वाइज लिमिटेड रह रहे हैं। मेरा गाना पाँच हज़ार लोगों ने अगर सुन भी लिया तो बेसिकली मेरा गाना सुना जा रहा है, वो कहीं पहुंच नहीं रहा है, क्योंकि वो उन्हीं लोगों ने सुना है जो ऑलरेडी वो गाना सुनते हैं या जिनको सुनना ही था, क्योंकि मैं वहीं से हूँ, उन्होंने सुनना ही है।
हम्म। सुनते हैं। हम्म।
तो बाद में मुझे लगा कि बाहर कैसे पहुंचा जाए, दूसरे लोगों तक कैसे पहुंचा जाए, क्योंकि और आर्टिस्ट को अगर हम देखते हैं तो उनका एक अच्छा दायरा है पूरे हिमाचल लेवल पे, या फिर area wise upper Himachal, lower Himachal, उनका अपना एक ऑडियंस का एक है, सपोर्ट है। हमारे पास क्या है? ऐसे में धीरे धीरे मैंने आपको कहा था कि मैंने एक बैकअप तैयार किया था मंच संचालक के रूप में, मैं वहाँ गाना भी गाता था, मैं एंकरिंग करता था, तो, तो, तो एक फ़ैन बेस तैयार हो गया था।
एंकरिंग भी बहुत ज़्यादा फैन बेस तैयार हो गया था।
तो उसके बाद मुझे क्या लगा कि क्यों ना आपको गाना एक दिया जाए ऑडियंस को। तो ऑडियंस के लिए मुझे बहुत सारे लोगों ने इंस्पायर किया कि नहीं आपको गाना देना चाहिए, वो इसलिए देना चाहिए क्योंकि आप अच्छा गाते हैं भाई। और कुछ लोगों ने सरेआम, मतलब मुझे नहीं पता कि ये बात बोलनी चाहिए नहीं, लेकिन मेरे मन में आ रही है, कुछ लोगों ने मुझे सरेआम कहा कि जो सिंगर जिसके साथ आप आए थे उनसे बेहतर आप गा रहे थे।
हम्म
तो मैं बोला यार नहीं, अब हालांकि हमें हमें नॉलेज नहीं था कि हम अच्छा गा रहे हैं बुरा गा रहे हैं, हम दिल से गाते थे, बात ये है।
हम्म हम्म
आज भी मुझे पता नहीं होता मैं कैसा गा रहा हूँ, लेकिन मैं दिल से गाता हूँ और उस प्रेजेंट मोमेंट को मैं इंजॉय करता हूँ बेसिकली। मुझे नहीं पता मेरे गले में दर्द है, मेरा गला ब्लास्ट हो रहा है, मैं एक्सक्यूज़ नहीं दे सकता आज गला ख़राब है ना, मैं ऑडियंस को बोलूँगा थोड़ा गला ख़राब है जी, थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है। मेरा गला ख़राब है, जिसने मुझे सुना है उनको पता है कि आज गला ख़राब है, पिछली बार अच्छा गाया था, वो खुद डिसाइड करेंगे क्या है।
हम्म हम्म
लेकिन उसके बावजूद अगर मैं एफर्ट लगा रहा हूँ ना, तो वो ऑडियंस डिसाइड करे कि नहीं भाई इसके बावजूद भी वो कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मॉडर्न फोक नोट का आइडिया है कि यार मैं हर जगह के गाने ट्राई कर दी, हर चीज़ ट्राई कर दी, लेकिन क्यों ना हर जगह का कुछ ट्राई किया जाए। एक टुकड़ा अपना ले लिया, एक लोअर हिमाचल का ले लिया, एक अपर हिमाचल का, एक कुल्लू का, एक किन्नौर का, ऐसे अगर टुकड़े इकट्ठे किए जाएं फिर कुछ दिया जाए तो ऐसा हो सकता है क्या? तो मैंने डिस्कस किया स्टूडियो में कि ऐसा किया जा सकता है। तो पहले तो मना की गई, नहीं ऐसा नहीं हो सकता यार, संस्कृति से छेड़खानी कर रहे हो तुम, इस तरह का उटपटांग में नहीं चलता है यहाँ। बोला
ऐसा भी लोगों का वो रिएक्शन आया होगा सामने।
हाँ हाँ ये ये नहीं चलेगा। तो लेकिन उसके बाद स्टूडियो में गुरुजी सुरेंद्र नेगी जी, मतलब उनसे उन्होंने मेरी नींव रखी है इस फील्ड में। जब मैं आया तो उन्होंने मतलब एकदम से, हम चाचू कह के बुलाते हैं उनको, तो उन्होंने कहा कि कर सकते हैं हम, लेकिन ऐसा है कि पता नहीं हम लोगों का क्या रिएक्शन होगा, करते हैं इसको। तो उन्होंने किया, वो बिज़ी इतना ज़्यादा रहते थे तो उन्होंने मतलब वो किया, लेकिन उसके बाद ना मैंने ध्यान दिया ना उन्होंने ध्यान दिया। बाद में उनके जो बेटे हैं शशि भूषण नेगी जी, तो मॉडर्न फोक नोट का बल्कि म्यूज़िक भी शशि भूषण जी ने किया है, तो उन्होंने जब वो गाना सुना स्टूडियो में तो उन्होंने कहा कि भैया यार मैं बनाऊँ इसका म्यूज़िक कि ये ना थोड़ी अलग अलग चीज़ें, जैसे हिंदी भी है, पहाड़ी भी है, पंजाबी भी है। तो मैंने कहा बना ले, मैं कहा देख ले कैसा है। तो फिर वो दिल्ली से अभी वापस आए थे, अभी भी साउंड इंजीनियरिंग और वो सारी चीज़ें सीख के, गिटार विटार सीख के, और उन्होंने कर दिया था। उसके बाद उन्होंने वो टेम्परेरी एक म्यूज़िक बनाया। उसके बाद मेरी थोड़ी मेरे थोड़े मतभेद हो गए थे स्टूडियो में नेगी जी के साथ, तो इस वजह से मतलब तो मैंने एक डेढ़ महीना बात नहीं की, ना उन्होंने बात की, तो कुछ एक चीज़ें थी, तो उसको लेकर बाद में जब वो गाना दिया गया तो मैंने फाइनल डबिंग तक नहीं उस गाने की की, जो डमी थी उसी में उन्होंने म्यूज़िक तैयार किया। और उसके बाद मैं आज वाकई में मैं कुल्लू में हूँ तो मुझे मैं बहुत मिस कर रहा हूँ राम चौहान जी को, हमारे बड़े भाई को, कि आज हमारे बीच नहीं है। लेकिन सच पूछो तो हिमाचल इंडस्ट्री में मतलब उनका बहुत बड़ा योगदान है और ख़ास तौर पर कुल्लू के जितने भी आर्टिस्ट हैं उनको सच में उस आदमी को हर मोमेंट पे याद करना चाहिए।
बिल्कुल
उन्होंने एक नई दिशा दी है कुल्लू में वीडियोग्राफी को लेकर या फिर पब्लिसिटी को लेकर, चाहे किसी भी चीज़ को लेकर, उस आदमी का बहुत बड़ा योगदान है।
योगदान
आज हमारे बीच नहीं है तो हम यहाँ से आपके थ्रू, इस podcast के थ्रू उनको याद कर रहे हैं। राम भाई सीरियसली आप जहाँ भी आपने बहुत कुछ किया है मेरे लिए तो खास तौर पर, और मुझे लगता है जिस आदमी ने मेरे लिए किया है जो कुल्लू से है भी नहीं, उस आदमी ने कुल्लू की इंडस्ट्री के लिए कितना किया है। आप सिर्फ सर्च कर लो यूट्यूब पे, आपको हज़ारों वीडियोस मिलेंगे जो उन्होंने डायरेक्ट
और वैसी चीजें और वो क्रिएटिविटी जो उन्होंने की आज तक आज तक कोई कर नहीं पाया।
वो नहीं वो कर नहीं पाया। इतना दम रखना, इतनी हिम्मत रखना, इतना लोगों को इकट्ठा लेके चलना, वो कोई कर नहीं सकता।
हम्म।
बहुत मुश्किल है ये काम करना और इसके लिए आप हमेशा हमारे दिल में रहेंगे राम भाई।
दिल।
और उसके बाद मेरा यूट्यूब चैनल मैंने जब खुद से तैयार किया तो थर्टी फाइव सब्सक्राइबर्स वो थे नॉर्मली, जो गूगल अकाउंट आप बनाते हैं तो ऑटोमेटिकली वो हो गए थे।
हम्म।
मुझे पता भी नहीं था कि यूट्यूब चैनल यहाँ से बनेगा।
हाँ। हम्म।
तो बाद में वो चैनल बना, तो उसके बाद राम भाई को मैंने पासवर्ड दे दिया, भैया इस पे डाल दो आप, क्योंकि पहले मैंने जो एक दो गाने डाले थे किसी और चैनल पे तो उसमें उतना ज़्यादा रिस्पॉन्स मिला नहीं।
हम्म।
मुझे लगा जब रिस्पॉन्स मिल नहीं रहा तो क्यों ना जो रिस्पॉन्स है वो यहीं से खुद से लिया जाए।
हम्म।
पाँच हज़ार लोग भी अगर देख रहे हैं तो कम से कम ऐसा है ना कि हमारे लिए है, हमारा अपना है।
कुछ हमारे लिए। हम्म।
तो उसके बाद वहाँ से मैंने वो गाना राम भाई को पासवर्ड दे के, राम भाई ने अपने लेवल पे, क्योंकि वो ऑलरेडी यूट्यूब चैनल ऑपरेट कर रहे थे, तो उन्होंने ही वो गाना यहीं से अपलोड किया है कुल्लू से ही। और मुझे याद है मैं मॉल रोड पे था और रात के नौ बज गए थे, थोड़ा डिले हो गया था गाना, तो उस टाइम हमें पता भी नहीं था कि टाइमिंग क्या है, गाने कब डालना है, क्या है। वेरी फर्स्ट गाना, और जैसे ही गाना लॉन्च हुआ उसके दो घंटे के आसपास उसमें पचास हज़ार के आसपास व्यूज़, धीरे धीरे एक हफ्ते के अंदर अंदर एक मिलियन व्यूज़, और लिटरली हमने केक कटिंग की है एक मिलियन पे, दो मिलियन पे, और आज वो गाना डेढ़ करोड़ के आसपास।
डेढ़ करोड़ के आसपास है।
तो मतलब वो मॉडर्न फोक नोट की जर्नी थी। फोक नोट टू वो था, लेकिन फोक नोट वन में कर चुका था जो किसी और चैनल पे था।
हम्म। अच्छा।
बेसिकली फोक नोट का आइडिया ये था कि मॉडर्न फोक नोट को आ, मतलब फोक जो सॉन्ग्स है अपने उनको मॉडर्न तरीके से रिप्रेजेंट करना।
तरीके से रिप्रेजेंट करना।
लेकिन बाद में मुझे लगा कि यार ये कई लोग इस पर कटाक्ष ना कर दें कि तुमने वेस्टर्न कर दिया चीज़ों को, क्योंकि लोगों की अपनी सोच रहती है। तो मैंने वेस्टर्न किया, लेकिन हिंदी, पहाड़ी, उसमें पंजाबी सारा ऐड करके और मॉडर्न फोक नोट की ये जर्नी शुरू हुई। आज मॉडर्न फोक नोट के सात सीरीज़ आ गई हैं, और सात सीरीज़ सारी मिलियंस में। मेरे यूट्यूब चैनल पे अट्ठतीस सब्सक्राइबर से आज छः लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। मॉडर्न फोक नोट की सात सीरीज़ तो आ चुकी हैं, इसके अलावा लोगों की डिमांड पे कवर सॉन्ग्स किए गए हैं और पूरे यूट्यूब चैनल पे दो सौ मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ आज की डेट में है। तो ये आप सब लोगों का प्यार है बस।
बिल्कुल भाई, और हमारे लिए भी बहुत ये बड़ी बात है कि हिमाचल में एक ऐसा कलाकार है जिन्होंने क्रिएटिव तरीके से अपनी जर्नी को, एक तो रिस्क, एक तरह से आपके लिए तो रिस्क ही था, है ना, लेकिन आप फिर भी उस रिस्क को लिया आपने कि लोगों की कटाक्ष को भी सुना होगा, उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपने वो जर्नी को पार किया और उस मुकाम पर पहुंचे।
हम्म।
मुझे लगता है ये आजकल के बहुत सारे उभरते जो कलाकार हैं हमारे, उन सब के लिए एक बहुत बड़ी इंस्पायरेशन चीज़ बनी होगी। आपके साथ ना कभी कोई किसी तरह की कोई पैरानॉर्मल एक्टिविटी हुई है, जैसे कोई घोस्ट से रिलेटेड कोई एक्सपीरियंस अगर रहा हो तो प्लीज़ थोड़ा सा बता दें।
मैं किस्सा शेयर करने जा रहा हूँ। तो आ, मेरे चाचू के साथ ये किस्सा हुआ था बेसिकली, और लिटरली ये बहुत मतलब गूज़ बम्प्स वाली सिचुएशन थी जब उन्होंने मुझे ये सुनाई चीज़।
हम्म,
बेसिकली ऐसा कहते हैं कि जिसके साथ बीती होती है वो ज़्यादा बेहतर जानता है, और हम लोगों के साथ अभी तक नहीं हुई ये चीज़ें।
बिल्कुल।
हाँ, ऐसी थोड़ी थोड़ी आवाज़ें आई है, लेकिन हमने ये सोच के इग्नोर कर दिया कि नहीं चलो आवाज़ें तो आती रहेंगी। जैसे अकेले चल रहे कहीं पायल की अच्छा, तो हम ये सोचते नहीं यार कहीं कुछ गिर गया होगा, कुछ होगा, पेड़ पे लटका होगा, हवाओं की आवाज़, कुछ ऐसा और भी नहीं कुछ हुआ।
हम्म
तो ये चीज़ें शायद आपको इतना ज़्यादा नहीं डराएंगी, लेकिन ये जो मैं बात आपको बोलने वाला हूँ ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी थी ये। ये क्या हुआ, मेरे चाचू और उनके जो फ्रेंड्स हैं वो सब लोग रामपुर में बेसिकली पढ़ते थे और प्लस वन टू की एजुकेशन के लिए वहाँ पे गए थे, क्योंकि जो एट्थ या मैट्रिक तक जो है जो स्कूल्स है वो हुआ करते थे हमारे गांव में। उसके बाद वो मैट्रिक के बाद प्लस वन टू के लिए जाते थे रामपुर। तो रामपुर में जाने के बाद वहाँ पे डूगी रेवनी के नाम से एक जगह है, उस जगह को सबसे ज़्यादा अलग थलग और हॉन्टेड माना जाता था, क्योंकि वो बहुत बहुत ऊपर जाके टॉप में जाके, और मैक्सिमम जो लोगों के घर वहाँ पे होते थे, वहाँ पे लोगों के घर होते थे, और जो बहुत गिने चुने लोग थे, लेकिन मैक्सिमम लोगों के इसलिए वहाँ पे रहते थे उस वाले एरिया में ऊपर ऊपर, क्योंकि मैक्सिमम जो लोगों को जो ज़मीन है वो सस्ते में ऊपर मिल जाती थी बेसिकली टॉप में, तो इसलिए वहाँ रहते हैं। और हमारे एरियाज़ के बहुत सारे लोगों के जो घर है वहाँ उन्होंने बना रखे थे। और उसके बाद वहाँ पे मेरे चाचू और उनके फ्रेंड्स जो उनके साथ वो साथ में रहते थे वहाँ पे। तो ऐसे में एक दिन क्या हुआ, जैसे सैटरडे संडे का जो टाइम रहता है वो सब लोग घर जाते हैं, तो ऐसे में सब लोग घर चले गए, लेकिन चाचू नहीं गए। उन्होंने मना कर दी कि मैं नहीं आऊँगा इस बार, आप लोग चले जाओ। तो अचानक वो कमरे में बैठे थे और उनको एक किसी लेडी की बोलने की आवाज़, नॉक करने की आवाज़ सुनाई दी कि भाई मुझे हेल्प की ज़रूरत है। और रात का काफ़ी देर का समय था, ग्यारह बारह बज गए थे। तो उनको नॉक करने की आवाज़ आई कि नहीं मुझे हेल्प की ज़रूरत है, मुझे नीचे तक आप छोड़ दोगे कहीं। तो नॉर्मली एक आदमी क्या है वो क्या देखेगा कि नहीं लेडी है, समस्या में है, आपको उसकी हेल्प करनी है।
हम्म हम्म
तो उसके बाद वो नॉर्मली बाहर निकले और उनसे बात करते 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 वो नीचे उनको ड्रॉप करने जा रहे हैं बेसिकली। लेकिन उनको एकदम जैसे ही वो उनकी पीठ के पीछे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि बैक में बहुत बड़ा होल है, कुछ दिख ही नहीं रहा, मतलब वो लेडी के, मतलब वो कुछ दिख ही नहीं रहा।
लेडी के? अच्छा।
उन्होंने देखा, वो चलते चलते देख रहे हैं कि पीछे कुछ नहीं है, मतलब उनकी बैक खोखली है बिल्कुल। और फिर वो सारी बातें रिवाइंड होती है जब आपने सुना होता है गोस्ट स्टोरीज के बारे में कि पैर मुड़े हुए हैं और अगर आपको इनको भगाना है तो उनकी जो बाल है वो उसमें गांठ मार दीजिए, कुछ ऐसी चीज़ें वो माइंड में आई उनके।
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने जब देखा कि नीचे पैरों की ओर देखा तो पैर वाकई वो मुड़े हुए थे।
हम्म हम्म
और ऐसे में वो आदमी के अंदर की जो कश्मकश है वो आप समझ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है उस समय। तो उन्होंने लिटरली वहाँ से वो भागे हैं बड़ी मुश्किल से और कमरा बंद कर दिया उन्होंने, कमरा बंद करके वो सो गए।
हम्म
उसके बाद ये ये बात है सैटरडे की, सैटरडे पूरी रात गई, संडे पूरा गया, मंडे पूरा चला गया। क्योंकि मंडे को हम नॉर्मली जैसे हम लोग भी क्या करते थे, हम लोग घर जाते थे सैटरडे को, तो हम लोग जो अपने कपड़े वो लेके जाते थे और हम क्या करते थे घर से ही उसी टाइमिंग में आते थे कि थे, चलो स्कूल या कॉलेज जा लिए, और उसके बाद रात को वापस आते थे स्कूल से वापसी में फिर रूम आते थे।
हम्म।
ऐसा नहीं कि सुबह हम रूम आते फिर तैयार होके। तो ऐसे में ना वो सैटरडे गया, संडे पूरा चला गया, मंडे पूरा चला गया, और शाम को इवनिंग में दरवाज़ा नॉक कर रहे हैं उनके दोस्त कि दरवाज़ा खोलो, तो देखा दरवाज़ा खोल ही नहीं रहा कोई। बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बाद खिड़की विड़की बजा के जैसे ना कैसे करके दरवाज़ा खोला गया और फिर देखा गया कि जो चाचू है वो सोए हैं, अभी भी सोए हैं।
अच्छा।
और उसके बाद उनको अनकॉन्शियस थे वो, उनको उठाया गया। जब वो उठे तो मतलब उनको कुछ मतलब समझ नहीं आ रहा क्या है कहाँ है, उनको परेशान हो गए क्या हो गया है।
तो पांच दिन से सोए थे वो?
और उनको मतलब तीन तीन दिन, सैटरडे संडे और मंडे, तीन दिन तक वो सोए, तो उनको कुछ पता नहीं क्या हुआ है, वो इस सिचुएशन में पहुंच गए थे।
तीन तीन दिन से सोए थे। हम्म। तो बेसिकली उनका सामना शायद चुड़ैल से।
तो बेसिकली ऐसा माना जा सकता है कि उनका सामना किसी चुड़ैल से हुआ। और बाद में जब उन्होंने ये वृत्तांत हमें बताया तो लिटरली ये रात को तो सुनने वाली स्टोरीज ही नहीं थी।
नहीं।
और अब थोड़ा हम, क्योंकि हम लोग समझते हैं चीज़ों को, हम इस एज में है कि हम लोग शायद इन चीज़ों को एकदम से सुन के फिर इग्नोर भी कर दें, लेकिन उस टाइम पे जब इस चीज़ें सुनाई ये तो वाकई बहुत लिटरली इतनी डरावनी थी, हमारे बाल खड़े हो गए और वो जो मतलब माहौल बन जाता है। तो बहुत ये जो स्टोरी है मैंने खुद से सुनी है। और शिमला की वैसे भी बहुत सारी स्टोरीज़ पॉपुलर है। शिमला की, ये तो रामपुर की कहानी है, शिमला की वैसे भी बहुत सारी स्टोरीज़ पॉपुलर है।
हम्म
आप लोग अगर गूगल भी करोगे तो आपको बहुत सारी स्टोरीज़ मिलेगी। कई बार रात को चलते चलते आपको कोई जो हैट वाले हैं वो इंसान मिल जाएंगे और आपसे सिगरेट की डिमांड करेंगे, और आप अगर सिगरेट नहीं दोगे उनको तो थप्पड़ मार देंगे आपको, और बाद में आप पीछे मुड़ के देखोगे तो बंदा है ही नहीं।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो बहुत सारी ऐसी ऐसी स्टोरीज़ हैं, तो अगर आप इनको देखो तो गूगल पे आपको मिलेंगी, ये शिमला की हॉन्टेड स्टोरीज़ में आप इनको देख सकते हैं। तो मतलब मेरे साथ पर्सनली ऐसा कोई किस्सा नहीं हुआ, मुझे मतलब चलते हुए अकेले डर लगता है, लेकिन हुआ नहीं। वो डर इसलिए लगता है क्योंकि माइंड में इतनी सारी चीज़ें हैं। और मेरा मानना ये है कि होती है पैरानॉर्मल जो एक्टिविटीज़ है वो होती है, लेकिन अगर थोड़ा सा अलग फेस से देखा जाए तो ऐसा भी कहा जा सकता है कि अगर अपने दिमाग में बहुत सारी चीज़ें हावी कर लोगे, चीज़ें ऐसी देख लोगे, सोच लोगे, तो मुझे लगता है कि ऐसी चीज़ें ज़्यादा आपके साथ होने की संभावना है, क्योंकि आप माइंड में लेके चले कहीं चुड़ैल तो नहीं मिलेगी, कहीं कुछ ऐसा होने वाला तो नहीं, तो आप वो सोच रहे हैं ना, तो आपको कुछ भी हवा की आवाज़ भी आएगी तो वो भी आपको डरा देगी, तो वहम का जो है वो भूत बन जाता है।
होती है। हम्म। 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 एक वहम का भूत बन जाता है कहते हैं, भूत बन जाता है।
तो मैं ये नहीं कहता कि ये चीज़ें नहीं होती है, जिनके साथ हुई है वो शायद ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं।
हम्म,
मेरे साथ नहीं हुई है तो मुझे लगता है कि आप अपने दिमाग में जो इमेज एक क्रिएट कर लोगे तो ज़्यादा बड़ा भूत वो बन जाएगा।
बन जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल सही।
<laughs>
और इसके बाद मेरा एक सेकंड लास्ट सवाल।
सेकंड लास्ट सवाल।
सेकंड लास्ट।
वैसे मैंने मैं इतना बोलता हूँ ना, मैंने मैंने शायद मतलब Nitish के दस या बारह सवालों के जवाब वैसे ही एडवांस में दे दिए होंगे।
हाँ, तो तभी तभी मैं बीच में नहीं बोला क्योंकि जो मैं पूछना चाहता था वो सारे मेरे आंसर्स आ रहे, तो मैंने कहा चलो चुपचाप सुनने का समय है।
<laughs> एक्चुअली आप आप सब लोगों को हो सकता है थोड़ा बोरिंग लगे चीज़ें, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ दरअसल हम लोगों का बॉन्ड एक पुराना है पहले से, और ये जो podcast है वो प्री प्लान बिल्कुल नहीं था, ये इंस्टेंट था।
हम्म, बिल्कुल।
और मतलब मुझे आदत है अगर तो टू the point चीज़ें मुझसे पूछी जाएं और मुझे बोला जाए, उसमें भी मैं थोड़ा ज़्यादा ही बोल देता हूँ, लेकिन अगर नहीं बोली जाए तो मुझे लगता है कि घूम के बातें यहाँ तक पहुँचनी ही है, तो क्यों ना आप खुद ही बोल दो।
हम्म।
<laughs>
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही। और सेकंड लास्ट सवाल ये था, आपकी सक्सेस में हमारे देवी देवताओं के बारे में आपकी क्या मान्यता है और क्या आपको लगता है कि उनका भी आप पर आशीर्वाद रहा?
अभी सेकंड लास्ट सवाल है। <laughs> um, देखो, मैं टू बी वेरी फ्रैंक, मैं एक ऐसे ही बैकग्राउंड से हूँ जहाँ पे मेरे पापा, मेरे दादा, मेरे सारे जो पूर्वज हैं वो देवता के पुजारी रहे हैं।
अच्छा।
अभी भी पापा पुजारी हैं, उससे पहले दादाजी पुजारी रहे हैं, तो आने वाली जनरेशन में हो सकता है मुझे या भैया को पूजा करनी पड़े। तो ऐसे में हम लोगों की तो आस्था रहती है और हम लोग इनडायरेक्ट या डायरेक्ट वे से हम लोग मानते हैं और हमें लगता है कि शायद, और ज़रूरी हाँ हाँ क्योंकि हम आज की जनरेशन के, इसलिए मैं इस चीज़ में बिलीव नहीं करता कि अपने रूम पे एक फ़ोटो लगा दो, मूर्ति लगा दो, वहाँ पे पूजा करो रोज़, तब जाके पॉजिटिविटी रहेगी।
हम्म।
मैं इस चीज़ के तो मतलब फेवर में नहीं हूँ, वो आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन हाँ, इस चीज़ में ज़रूर मैं फेवर करता हूँ कि मैं जो हूँ पर्सनली, मुझे ऐसा लगता है कि जो सुपर नेचुरल जो पावर्स हैं वो वाकई हैं, देवी देवता हैं, और मैंने एक्सपीरियंस किया है अपने सामने। और सच में आ, ये कहावत जो है बहुत सटीक बैठती है कि आ, मानो तो पत्थर में भी भगवान है, ना मानो तो इंसान शैतान से कम नहीं है। तो बेसिकली मतलब अगर आपने दिल से किसी चीज़ को पूजा है, रिस्पेक्ट की है, तो आपको पॉजिटिव एनर्जीज मिलेगी, क्योंकि आप लेना चाहते हैं वो एनर्जी बेसिकली। और अगर आप नहीं करोगे रिस्पेक्ट नहीं करोगे, एनर्जीज को महसूस नहीं करोगे, आप नेगेटिव हो माइंड से, तो वो नेगेटिव चीज़ें ही आप पे हावी रहेंगी। तो मतलब मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ और मेरा अनुभव ये मानता है, हमने अपने सामने ऐसी ऐसी चीज़ें होती हुई देखी हैं। मैं एक छोटा सा किस्सा आपको देवी देवताओं वाला बताने जा रहा हूँ, तो जो मेरे सामने हुआ है। और मेरी आदत है कि मैं मैं अगर स्टेज पे भी जाता हूँ ना, तो मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं ये गाना गा लो, तो मैं वो गाना ही नहीं गाता जो मुझे आता नहीं है। मैं गाना तभी उसको गाता हूँ जब मुझे वो गाना ढंग से आता है, मैं तभी उस गाने को गाता हूँ। वैसे मैं नहीं गाता हूँ क्योंकि मुझे लगता है बाद में आपका मजाक उड़ाया जाएगा कि आपने गाना ढंग से नहीं गाया। इसलिए मैं बात भी वही बता रहा हूँ जो मैंने खुद से अनुभव की है, तो मैं ऐसे नहीं बताऊंगा कि नहीं किसी और के अनुभव की बात है। हाँ, ये जो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ थी ये मेरे साथ नहीं हुई है, और Nitish भाई ने कहा कि कुछ सुनाओ, तो मुझे लगा कि ये वाली चीज़ मैंने सुनी है उनसे, और मेरी फैमिली का किस्सा है, मेरे चाचू के साथ हुआ है, तो मुझे लग रहा है कि अब उन्होंने एक्सपीरियंस किया है तो हुआ है उनके साथ। तो ये वाली चीज़ मैं अपने सामने शेयर कर रहा हूँ कि हमारे पड़ोस में एक दीदी हुआ करती थे और हमारे ही गाँव से वो दीदी हैं, और आज अच्छे से वो हैं, अच्छे से रह रहे हैं, लेकिन उनके साथ एक जो दैवीय शक्ति है उसका बहुत बड़ा रोल रहा है उनकी ज़िंदगी में। मेरे सामने की जो चीज़ें हैं, ऐसा कहते हैं कि उन्होंने गलती से किसी जगह पे गलती से वो चले गए थे और वहाँ पे एक कोई दरवाज़ा उन्होंने खोल दिया था कहीं का, एक पुराने घर का, जहाँ पे नहीं खोलना था, और जहाँ पे ऐसे ही मान्यता थी कि यहाँ पे भाई जो राक्षस प्रवृत्ति है या राक्षस कहे डायरेक्ट वे में कि राक्षस जो है यहाँ पे उसको बंदी बना के रखा है इस पुराने घर में। तो इसलिए ऐसा लगा कि इस पुराने घर में जब बंदी बना रखा है तो यहाँ इस दरवाजे को नहीं खोला जाता था बिना जो देवता की परमिशन। लेकिन वो दीदी ने गलती से वो दरवाज़ा जो है वो खोल दिया था, और उसके बाद कुछ टाइम से वो एबनॉर्मल सी जो हरकतें हैं, वो बातचीत है, वो करना शुरू कर दी थी। इवन उन्होंने बहुत सारी ऐसी हरकतें करना शुरू कर दी थी जो कि उनकी इज्जत तक जो बात आ जाए, अपने कपड़े उतारना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि शायद नहीं हम बता सकते, तो ऐसे करना शुरू कर दिया था। और इससे क्या है, सीधा सीधा असर उनकी जो पर्सनालिटी पे पड़ता है, उनके फैमिली पे पड़ता है, और उनके कैरेक्टर पे सवाल उठते हैं, और उनको गल, गलत नज़र से देखना शुरू कर दिया था लोगों ने कि नहीं ऐसा क्यों कर रहे हैं। बेसिकली वो अपना मानसिक संतुलन शायद खो बैठे थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जब काफ़ी समय हो गया था, सॉल्यूशन नहीं मिल रहा था, बहुत सारे उपचार कर दिए, कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिल रहा था, तो हमारे जो कुलिष्ट देवता है, देवता साहिब दमुख जी, उनको हम झांगरू भी कहते हैं, दमुख भी कहते हैं, उनको हमारा डंसा काना भी हम कहते हैं, क्योंकि देवता साहब की दोनों आंखें कहते हैं वो नहीं है उनकी, तो इसके लिए डंसा देवता है, डंसा के जो डंसा काना भी उनको कहते हैं। तो मतलब हमें तो नाम लेने से पॉजिटिव चीज़ें मिलती है, बहुत सारे लोग नाम नहीं लेते हैं, उनको ऐसा लगता है कि नेगेटिव है, मुझे लगता है भगवान है तो हम तो लेते हैं जी नाम। तो अब ऐसे में क्या हुआ, तो वहाँ पे उनको जब लाया गया तो एक कांटा रहता है, हमारे बेखन कहते हैं उसे, बड़ा पैना सा और लंबा सा कांटा, तो उस कांटे को है बहुत से बंच बना के उसमें है उन लड़की को देवता के चारों चार घुमा के, मतलब देवता लड़की के चारों चार परिक्रमा देवता ने की और उसके बाद उसको उस जो कांटे से है वो पीटा गया।
हम्म।
पीटने के बाद लिटरली आप सब लोगों में से बहुत सारे लोग जो नहीं मानते इन चीज़ों को, उनको ये बेवकूफ़ी लग सकती है, क्योंकि ये आपका विषय है। हमारा विषय ये है कि उस समय पे उनके अंदर कोई नेगेटिव एनर्जी है और उस नेगेटिव एनर्जी को बाहर निकालने के लिए, उसे एक्टिवेट करने के लिए, उससे पूछने के लिए कि तुम क्या हो, ये चीज़ें की जाती है। और अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह पे अलग अलग देवी देवताओं के लिए ये, ये चीज़ें की जाती है। तो वहाँ पे ये चीज़ें की गई और उसके बाद जब वाकई लिटरली उन दीदी से पूछा गया कि कौन हो तुम, क्या हो, तो लिटरली दीदी ने वो नाम लिया कि मैं वो राक्षस हूँ जो वहाँ से आया।
हम्म।
और उसके बाद उस राक्षस को निकाला गया सिस्टमेटिकली देवता की रेख के साथ, पूजा अर्चना के बाद जो भी औपचारिकताएं रहती है मंदिरों में उसके साथ। और आज भगवान की कृपा से वो बिल्कुल सही हैं। जो हरकतें उन्होंने पाँच छः महीने की थी वो बिल्कुल नहीं कर रही हैं, आज सुखी एक जीवन वो जी रही हैं। और ऐसे ऐसे ना जाने हज़ारों जो एग्जाम्पल है हमारे सामने हुए हैं। बहुत सारे लोग जो रथ है देवता का उसको फेक बोलते हैं। मुझे अपने सामने भी आ, मुझे कई लोगों ने बोला कि फेक है, हवा में देवता कैसे जा रहे हैं, ये तो आ, आप कोई इसके अंदर घुसा होगा कुछ।
अच्छा। हाँ।
तो मैं उनको बताना चाहता हूँ भाई, मैंने पहले ही कहा है मैं नहीं बताता सुनी सुनाई बातें, मैं एक्सपीरियंस की है। मैंने खुद देवता का जो रथ है वो अपने कंधों पे उठाया है और लिटरली आप बिलीव नहीं करोगे, हमें लगता है कि कोई झुला रहा है, कुछ ऐसा कर रहा है, तो लिटरली मैंने इस तरह से हाथ रखे थे। दूसरे वाले भाई साहब को मैंने बोल के किया था कि हम आजमाते हैं ये चीज़, और इसके लिए मैं क्षमा भी चाहता हूँ महाराज से कि तू भी ऐसे रही हो।
हम्म।
और हमारे डोरू कहते हैं जो साइड में जहाँ से पकड़ते हैं देवता को, उनको भी हमने बोल दिया था कि तुमने भी नहीं करना। और अब जब आगे से लोग पूछ रहे थे, लिटरली मेरे कंधों के ऊपर से मेरे कान को चीरते हुए वो जो उसके वो लकड़ियाँ हैं, तो हमारे जमान उसे कहा जाता है लोकल लैंग्वेज में, तो वो उसको चीरते ऐसी जा रही थी मेरे सिर के ऊपर से बिना किसी हमारे एफर्ट के।
हम्म। हम्म।
तो वो रथ है वो पहले भी तो स्टिल थे, आपके पूछने के बाद, आपकी प्रतिक्रिया के बाद, आपने कुछ सवाल पूछा, उसके बाद ही मूवमेंट क्यों हो रही है?
हम्म।
मैंने तो नहीं की मूवमेंट। तो बहुत सारे, लेकिन हाँ हमें लगता है हम होल्ड इसलिए करते हैं क्योंकि कई बार वो बहुत तेज़ी से ऊपर निकल जाए तो कान में आपको इफेक्ट करे या कुछ आपको दिक्कत परेशानी हो, इसलिए वो होल्ड किया जाता है अपने कंधे पे, ताकि वो जो बहुत सारी पावर है उसको आप अपने हाथों से थोड़ा कंट्रोल करो ताकि आपको डैमेज ना करे।
हाँ।
तो ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, वाकई ये पावर्स होती हैं। और सच्चे दिल से अगर आप सच में सच में अगर मतलब भगवान को मानते हो ना, मतलब सच्चे दिल से मानोगे ना, तो ये इफेक्ट करना भी शुरू कर देंगी, आपको प्रभावित करना शुरू करेंगी। एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, देवी देवताओं से हट के नॉर्मल लाइफ का, और इससे रिलेट करके देखना आप कि नॉर्मल ज़िंदगी में क्या होता है। मेरे बाल बहुत लंबे मैं रखता हूँ, आज थोड़े छोटे हैं लेकिन मैं बहुत लंबे कर्ली हेयर मैं रखता हूँ। मुझे कई बार इरिटेशन हो जाती है कि मुझे बाल काटने हैं, बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो जाती है कि मुझे काटने हैं बाल।
हम्म।
और जैसे मैं सैलून जाऊँगा, सैलून में जाने के बाद वहाँ पे उनके मिरर में ही वो बात है या फिर वाकई मेरे बालों में ही वो बात है कि जैसे मैं सामने खड़ा हो जाऊंगा मुझे लगेगा यार ये तो बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं, नहीं काटने चाहिए।
और ये ये सच में आप में बात है भाई, ये तो बात आप में है, बाल तो अच्छे लगते हैं।
नहीं, मैं मैं लिटरली कई बार मैं खुद इरिटेट हो जाता हूँ, नहीं यार अच्छे नहीं लग रहे, टोपी के बीच ऐसे हो रहे हैं या फिर इरिटेट कर रहे हैं।
<laughs> हम्म हम्म
लेकिन जैसे ही मैं काटने के रास्ते आज काट लेने छोटे करूंगा, तो जैसे ही मैं सैलून जाऊंगा वहाँ बाबर की शॉप में जाते ही मतलब मुझे इतना अच्छा लगना शुरू हो जाएंगे वो, नहीं यार ये तो अच्छे हैं, नहीं काटूंगा।
हम्म हम्म।
फिर हम डिसीजन बदलना शुरू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो ना हमने माइंड सेटअप बना रखा है कि वो आदमी हमारे बाल अच्छे कर देगा, <laughs>
हाँ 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 हाँ।
ठीक है, और इसलिए हमें लगा कि नहीं भाई वहां जाते ही हमें वो माइंड सेटअप ऐसा होता है, वो अच्छे हो गए हैं अब नहीं काटने। आपने नोटिस किया होगा, आप खुद से रिलेट कर सकते हैं। और एक और जगह है हॉस्पिटल।
हम्म
आप बहुत ज़्यादा बीमार हो, हर कुछ बीमार हो, आपको ऐसा लग रहा है कि बस मैं मरने वाला हूँ, लेकिन एक सिर्फ आशा कि मैं हॉस्पिटल जाऊंगा और वहां मैं ठीक हो जाऊंगा।
हम्म
सिर्फ आपके माइंड में ये बात होती है कि मुझे हॉस्पिटल जाना होगा। आपको कोई ये नहीं बोलेगा कि नहीं हॉस्पिटल जाओ या कुछ करो, आपको सिर्फ ऐसे ही लगा कि आपको हॉस्पिटल जाना है, कि ये जो दिक्कत है ये ठीक हो जाएगी हॉस्पिटल जाने से।
हम्म।
आप हॉस्पिटल जाओगे, आप देखोगे डॉक्टर कुछ नहीं आपको करेगा, ना इंजेक्शन लगाएगा ना दवाई देगा। हॉस्पिटल में पहुंचने मात्र से आप अपने आप को ऐसा महसूस करोगे कि मैं तो ठीक हूँ, या तो ठीक हो रहा हूँ मैं।
ठीक हो रहा हूँ, हाँ।
या डॉक्टर ने कोई सुई लगा भी दी, चलो आपको लगता है मैं तो ठीक हो रहा हूँ, उससे पहले आपने खुद से कई सुइयां लगा दी, खुद से कई आपने लोकल औषधियाँ यूज कर ली, बहुत सारी चीज़ें कर ली, आप ठीक नहीं हुए।
हम्म। <laughs>
लेकिन आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आपको महसूस हुआ अब मैं तो ठीक हो रहा हूँ। क्यों?
Psychological effect.
Psychological effect है ये। और मतलब साइकोलॉजी का इतना बड़ा रोल है हमारे जीवन में कि आपने मन में अगर ठान लिया ना कि मैं ठीक हो जाऊंगा वहां जाके, तो आपके माइंड से वो आपकी बॉडी में इफेक्ट करता है कि ओके आपने सोच लिया ना ठीक हो, तो आप खुद को ठीक लगना शुरू हो जाओगे। तो वैसा ही देवी देवताओं के साथ है।
हम्म
अगर आपने माइंड से सोच लिया ना कि वहां जाके हमारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो ठीक हो जाएंगी। लेकिन अगर आपने सोच लिया नहीं कोई ताकत ठीक नहीं कर सकती, नेगेटिव होकर रहोगे तो सच में आप ठीक हो ही नहीं सकते, क्योंकि आप ठीक होना चाहते नहीं, आपने माइंड से ही सोचा नहीं है ठीक होने का।
हम्म। चाहते नहीं, यस। हम्म।
तो इसलिए ये बहुत बड़ी गेम है, तो इसका भी काफ़ी ज़्यादा रोल रहता है।
रहता है
और जो आस्था है हमारी वो तो रहती ही है।
है ये। एक बार हम किसी शो में थे, तो उस शो में ना एक बार क्या था कि आपने ना मंगल राग गाया था और उसमें लाइट भी चली गई थी, तो आपने मुझे कहा था कि यार Nitish मैं ना जब भी मंगल राग गाता हूँ और ये लाइट चली जाती है, और भाई पता नहीं मैं मेरे एक तो मेरे को उस मंगल राग जब आप गाते हो तो मेरे को सुनने में बहुत मजा आता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
उस दिन के बाद ना मेरे दिमाग में वो चीज़ चली है चली है चली है, ना तो मैं किसी से पूछ पाया और ना कभी सर्च कर पाया शायद इस चीज़ में। तो मैं आज आपके ही मुँह से सुनना चाहता हूँ कि मंगल राग के बारे में थोड़ा सा बताएं कि क्या होता था ऐसा।
एक्चुअली पता क्या है, बेसिकली ये राजस्थान और गुजरात में ये गाया जाता है, और ऐसे में मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है सुनने में। तो मैंने कोशिश की कि जब भी कार्यक्रम में जाएं क्यों ना कार्यक्रम की शुरुआत अगर मंगल गीत से की जाए तो थोड़ा पॉजिटिव वाइब लेने के लिए तो मैं गाया करता था।
हम्म
मैंने कोई पचास से सौ बार ये गाना परफॉर्म किया। तो उसके बाद जब भी मैंने एक्सपीरियंस किया है, हर बार जब भी ये परफॉर्म हुआ है या तो स्पीकर जल जाते थे या फिर लाइट चली जाती थी। अगर पचास बार परफॉर्म किया है तो तीस से चालीस बार लाइट चली जाती थी या वो स्पीकर में कुछ दिक्कत आ जाती थी।
हम्म
और मैं ये नहीं कहूँगा कि ये कोई सुपर नेचुरल पावर है या इस गाने में इतनी पावर है कि भाई इस गाने ने स्पीकर जला दिया, या मैंने कोई इतना ज़्यादा एनर्जेटिक होके गा लिया स्पीकर जल गया, या फिर इस गाने में वाकई ऐसी कोई पावर है कि लाइट बुझ गई। मुझे लगता है लाइट का कोई ऐसा लेना देना नहीं है, सुपर नेचुरल पावर का बिजली से लेना देना नहीं है। ये इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं, अगर यहाँ से बंद कर दी तो बंद होगी, ऐसा नहीं होगा आपने बंद की फिर भी बंद नहीं हुई, तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हमने बनाई है चीज़ें।
हम्म
तो इनका जो, हाँ ऐसा हो सकता है कि अचानक सूर्य गायब हो गए, <laughs> चंद्रमा गायब हो गया, तो वो आप कह सकते हैं कि अच्छा ये एक अचंभित करने वाली बात हुई।
हम्म
बिजली जाना कोई मेरे हिसाब से कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा और इस, इसलिए मैंने आपसे शेयर की ये बात कि यार Nitish मेरे साथ ना ये किस्सा होता है कई बार, जब भी मैं हेरी सखी मंगल गाता हूँ तो ये कुछ ना कुछ जो बिजली वाला किस्सा है वो होता ही है।
हम्म
और ऐसा नहीं नॉर्मल नहीं, मतलब लाइव शोज़ में मैक्सिमम टाइम हुआ है।
हुआ है।
तो मैं कहा शायद कुछ कनेक्टिविटी होगी, इसके दो पहलू हो सकते हैं, या तो कह रहे कि ठीक है सब शांत हो जाए थोड़ी देर के लिए, इसमें घुस जाए सब रम जाए इसलिए लाइट चलेगी, या फिर ऐसा भाई थोड़ा ढंग से गा ले तू <laughs> तो, तो इसलिए चली गई।
हम्म। <laughs> नहीं।
तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, मतलब लेने पे है इसको, मुझे नहीं लगता कि
हाँ, नहीं, मुझे लगता है जो उस राग है वो तलक तक पहुंच <laughs> पहुंच जाता।
हाँ हाँ ऐसा भी हो सकता है। मतलब आपके मानने पे आप क्या मानते हो, बेसिकली पॉजिटिव मानोगे तो पॉजिटिव चीज़ें आएंगी। मैंने पॉजिटिव लिया इसे कि शायद हमारी आवाज़ पहुंच रही है वहाँ तक जहाँ तक हम पहुंचाना चाहते हैं, और जो नेगेटिव लेंगे वो नेगेटिव ले सकते हैं, इसलिए जा रही है भाई तो ढंग से नहीं गा रहा है थोड़ा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। <laughs> बिल्कुल।
<laughs>
मैं ना आपके काफ़ी जैसे दिखता रहता हूँ, मैं अपने आपके स्टेज शोज भी कहीं अ, और सामने यूट्यूब में भी कई चीज़ें मैंने देखी है, और स्टेज शो में ना कई बार आपकी टीम से सुना भी है कि भाई आपने ना वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में एक सौ पचपन देशों के सामने परफॉर्म किया था, उसको बारे में थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन करो भाई।
अच्छा, बेसिकली क्या है ये दो हज़ार सोलह में एक इवेंट हुआ था विश्व संस्कृति महोत्सव, वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल, जिसमें कि आर्ट ऑफ लिविंग जो सोसाइटी है उनके द्वारा ये पहल की गई थी कि गिनीज बुक के लिए एक रिकॉर्ड तैयार किया जाएगा, जिसमें कि एक ही मंच पर एक ही वेन्यू पे मतलब बहुत सारे अलग अलग जो देश है उनके जो आर्टिस्ट है वो आके परफॉर्म करें, ये मोटिव था। और ये मुझे नहीं है पता कि ये गिनीज बुक में दर्ज हुआ या नहीं, लेकिन ये उद्देश्य वही था कि गिनीज बुक के लिए किया जाना था कि ताकि ये रिकॉर्ड बन जाए कि विश्व के इतिहास में पहली बार एक ही मंच पर एक सौ पचपन देशों के आर्टिस्ट ने एक साथ परफॉर्म किया।
हम्म
तो ये चीज़ थे। तो उसमें उसका किस्सा ये है कि मेरे लिए प्राउड मोमेंट था बेसिकली। पूरी हिमाचल प्रदेश में मेरा तब नाम भी नहीं था जब मेरे फेवर में ये चीज़ आई कि मतलब भाग्य ने मेरा इतना साथ दिया कि इतने सारे और भी आर्टिस्ट थे उनको गाना गाने का मौका मिल सकता था, लेकिन बजाय इसके ये मुझे मौका मिला और मैंने देश शोभला हिमाचल मारा और दूड़ू नचिया उन दोनों को समावेशित करके गाना ट्रैक तैयार किया था, क्योंकि लोअर हिमाचल और अपर हिमाचल दो उसमें बंटा है हिमाचल, वैसे भी वैसे तो बंटा नहीं है पर ऐसा मानते हैं क्योंकि समझ नहीं आता इस वे से, ऐसा बंटा हुआ नहीं मतलब, तो इसलिए लोअर अपर हिमाचल को कैटेगराइज करने के लिए ताकि उनको समझ हमारा आ जाए, हमारे को उनका आ जाए, इसलिए दूड़ू नचिया लोअर के लिए और अपर के लिए देश शोभला हिमाचल मारा, इन दोनों को मिक्स करके वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में मैंने परफॉर्म किया था दो हज़ार सोलह में।
हम्म हम्म हम्म
पूरे विश्व के लगभग बीस से पच्चीस राष्ट्रपति या फिर गृह मंत्री या फिर आपके प्रधानमंत्री, इतने बड़े बड़े डिग्निटीज़ वहाँ पे थे। और इसके अलावा पूरे विश्व के लगभग एक सौ पचपन कंट्रीज़ के जो लोग हैं, आर्टिस्ट हैं, वो दिल्ली में थे। और दिल्ली में कोई साउथ अफ्रीका वहाँ का कल्चर दिखा रहे, पाकिस्तान का कल्चर दिखाया जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया का कल्चर दिखाया जा रहा है। तो उनके बीच में इंडिया अपने आप में यूनिटी इन डाइवर्सिटी कहा जाता है, विविधताओं में एकता का जो देश कहा जाता है। तो यहाँ अलग अलग जो स्टेट के अलग अलग कल्चर है और अलग अलग स्टेट में भी अलग अलग जो ज़िले हैं उनके अलग अलग कल्चर है और अलग अलग ज़िलों में अलग अलग गाँवों का अलग अलग कल्चर है। तो बेसिकली इसको थोड़ा सा शॉर्ट लिस्टेड करके तो हिमाचल की एक परफॉर्मेंस रखी गई थी। तो उस एक सौ पचपन कंट्रीज़ के बीच में हिमाचल का भी एक रोल था। मतलब वैसे इंडिया से अलग अलग, जैसे कर्नाटक का, का जो है वो भी दिखाया गया, कथक हम हमने वहाँ पे रिप्रेजेंट किया इंडिया की ओर से। तो हिमाचल से जो देव नाटी है, जो हमारी नाटी है, वो वहाँ पे परफॉर्म की थी की गई थी और उसके जो वोकल्स है वो मेरी आवाज़ में थे, देश शोभला हिमाचल मारा और दूडू नचिया। तो मैंने वो गाना वहाँ पे परफॉर्म किया था। तीन दिनों का इवेंट था, उसमें पैंतीस लाख लोगों की जो एंट्री है वो दर्ज की गई थी और लगभग साढ़े तीन हज़ार अठतीस सौ से पाँच हज़ार के बीच जो आर्टिस्ट थे पूरी दुनिया से, उन लोगों ने वहाँ पर एक साथ परफॉर्म किया था। और हिमाचल से एक हज़ार से ज़्यादा जो आर्टिस्ट थे, एक हज़ार पच्चीस एग्जैक्टली अगर कहें तो, तो वो आर्टिस्ट ने वहाँ पे नाटी परफॉर्म की थी देवी देवताओं के रथ के साथ। हमारा जो कल्चर है हमने पाँच छः मिनट वहाँ पे रिप्रेजेंट किया था पूरी दुनिया के सामने। तो ये वो वाला किस्सा है। इसलिए लोग जब भी मुझे अनाउंस करते हैं स्टेज पे तो अक्सर ये बात
अक्सर ये चीज़ आती है। पर भाई ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि देखो एक सौ पचपन, छप्पन, डेढ़ सौ देशों के सामने परफॉर्म करना, ये भाई अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल।
तो इसके लिए आपको बहुत शुभकामनाएं हैं। और <laughs>
आपको शुभकामनाएं। बेसिकली आप सब लोग हमें देखते हैं, सुनते हैं, इतना प्यार करते हैं। मैं सच बोल रहा हूँ, आज अगर मुझे कोई ऐसा ऑफर आ जाए कि आपको हिमाचल को रिप्रेजेंट करना है, तो ये बड़ी बात नहीं मानी जाएगी, क्योंकि आज लोग जानते हैं, लोग बुलाएंगे, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म
लेकिन उस टाइम पे जब मुझे कोई जानता ही नहीं था उस टाइम, और thanks to Sunila ma'am, मेरी जो इंग्लिश की प्रोफेसर मैम थे, और आज भी हम कनेक्टेड हैं, उन, उन, उनको तो मैं माता ही कहता हूँ। तो उनसे इतनी इंस्पिरेशन मिली है कि उन्होंने हर बार मुझे मतलब इतना सपोर्ट किया है, हर जगह उन्होंने मतलब मेरे साथ खड़े होके मेरा साथ दिया है।
हम्म
तो मतलब thank you so much कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी है, और उसके बाद फिर आपके सामने हम कर ही रहे हैं, करते रहेंगे, और आप सब लोगों के लिए काम आते रहेंगे हमेशा ही।
हम्म <laughs> अभी जैसे आपकी पॉपुलैरिटी सोशल मीडिया में भी ज़्यादा है और लाइव तो आपकी पहले से ही ज़्यादा थी और अभी तो और भी ज़्यादा है।
हम्म।
जैसे फेक आईडीज़, आपकी भी बहुत सारी फेक आईडीज़ बनी होगी, <laughs> फेक अकाउंट्स बने होंगे, तो उस तरीके को आप किस नज़रिए से देखते हैं?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि आ, वैसे तो आजकल फेक और ओरिजिनल का पता लग ही जाता है। अगर मुझे ऐसा लगता है अगर मेरे छः लाख सब्सक्राइबर हैं यूट्यूब पे और कोई पाँच या दस सब्सक्राइबर या एक हज़ार सब्सक्राइबर वाला अगर मेरा नाम डाल के अगर यूट्यूब पे वीडियो डाल भी रहा है, तो वो थोड़ा सा लोग भी अब जागरूक हो गए, उनको पता है कि एक हज़ार सब्सक्राइबर तो नहीं हो सकते, कि इतने गाने सुने, इतने पॉपुलर गाने हुए, तो तो ज़्यादा जो क्वांटिटी में है वहाँ लग जाता है पता।
नहीं हो सकते। हम्म
और ऊपर से Instagram पे भी बहुत सारे फेक आईडीज़ बनते हैं, उसमें भी फॉलोअर्स के बेस पे हम लोग आइडिया लगा सकते हैं कि जिनके ज़्यादा फॉलोअर्स है वो ओरिजिनल है और जिनके थोड़ा कम है वो है।
फेक आईडी
लेकिन कई बार सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि जो फेक आईडीज़ हैं या फिर वो नाम चेंज वेंज करके वो फेक अकाउंट्स फॉलोअर्स खरीद के आपसे ज़्यादा फॉलोअर्स बना दे, तो ऐसा है। तो इसके लिए वेरिफिकेशन का जो है वो अब चल पड़ा है, और वो लीगली शायद इसलिए शुरू किया गया है मेटा द्वारा, ताकि आप फेसबुक और Instagram और इनको पहले ही वेरीफाई कर दें, क्योंकि इसमें वेरीफाई करते समय आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रजिस्टर होते हैं, और ऐसे में आपको कितने पाँच छः सौ रुपये महीना आप दे भी रहे हैं तो आपके अकाउंट्स जो है वो पूरे सिक्योर रहते हैं, क्योंकि वेरीफाइड बैच सिर्फ ओरिजिनल जो कंटेंट जिसका है, ओरिजिनल आईडी उसी को मिलता है, क्योंकि कोई दूसरा आदमी आपके नाम से फेक आईडी ज़रूर बना सकता है, लेकिन वेरीफाई बैच लगाने के लिए उसको आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, आपके बारे में जो पर्सनल डिटेल है, आपके आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, उसकी रिक्वायरमेंट रहती है, वो कहाँ से लेके आएगा।
चल पड़ा है ये। हम्म
तो इसलिए ऐसा है कि आप वो भी कर सकते हैं इससे बचने के लिए। और मैं ज़्यादा प्रवाह मारता नहीं, बहुत सारे लोगों ने कर दिया है, तो जो करते हैं ठीक है। हाँ, सिर्फ इतना है कि बहुत सारे लोग गंदे काम या कुछ गलत तरीके से कोई पैसा मांग लिया या किसी को गाली गलौज कर दी, तो वो दिक्कतें हैं।
हम्म
अभी आप सब लोगों को मैं बताना भी चाहूँगा कि अभी फेसबुक पेज मेरा जो है लगभग तीन लाख के आसपास उसमें फॉलोअर्स है, और आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि वो मेरे फॉलोअर्स ही नहीं है, वो वो मेरा अकाउंट लगभग पाँच महीने पहले हैक हो चुका है, कोई और ही ऑपरेट कर रहा है, और हमें कुछ नहीं पता लग रहा है वो कैसे करना है।
हम्म ओ,
ना हमारे पास उसके बैकअप अकाउंट्स रहे किससे बनाया था, ना कुछ ऐसी चीज़ें रही हैं। हालांकि हमारे पास बहुत ज़बरदस्त और टैलेंटेड मेरी अजीज़ मित्र हैं प्रिया गौतम जी, अकाउंट को देखती हैं, तो वो हैं वो देखती हैं, लेकिन उसके बाद हम दोनों के हाथ खड़े हो गए हैं कि अब हम नहीं कर सकते भाई।
हम्म
तो इसलिए छः महीनों से वो कोई और ही चला रहा है, उसमें हिंदी या आपके बाहर की साउथ मूवीज़ के जो कंटेंट वो वो डाल रहे हैं, और उसके बाद लेकिन वो मोनिटाइज नहीं कर पा रहे क्योंकि उसका जो कैटेगरी चेंज करने के लिए पासवर्ड है वो मेरे पास आ रहा है और वो मैं दे नहीं रहा।
यस यस, मैं मैं ये चीज हम्म
और आप आप बिलीव नहीं करोगे, मेरे फ़ोन पे अभी भी कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ पासवर्ड आ चुके हैं। रोज़ कोई ना कोई पासवर्ड आता है, अलग अलग नंबरों से फ़ोन कॉल्स आते हैं कि हाँ जी आप कैसे करते हैं।
हम्म,
वो कोशिश कर रहे हैं कि कैसे न कैसे हम उनको पासवर्ड दे दें, क्योंकि पूरा जो उनके पास एडमिन जो है वो नहीं गया है उनका ना।
पासवर्ड दे दें। हम्म
तो लेकिन अब हम समस्या में है बेसिकली, हम सिर्फ इसलिए समस्या में है कि कोई हमारे नाम से कोई डिमांड ना कर दे, कोई गलत चीज़ पोस्ट ना कर दे, सिर्फ ये समस्या।
नेचुरली नेचुरली।
तो इसके लिए आप सब लोग भी जो देख रहे हैं वो इसके लिए अगर कोई सजेशन हो तो आप Nitish भाई को दे सकते हैं, मुझे बता सकते हैं डायरेक्टली, तो हम
हम्म बिल्कुल, सबसे पहला तो यही है कि आप लोग सब रिपोर्ट एक साथ कर दो, क्योंकि एकदम एकदम सबकी इकट्ठे आती है ना रिपोर्ट, तो जो है जो बैठे होते हैं इसमें तो उनको एकदम से पता लग जाता है कि इस अकाउंट में गड़बड़, मतलब मेंशन उनके दिमाग में वो अकाउंट आ जाएगा, उसके आगे का काम हम कर दें।
हम्म नहीं वो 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 ठीक है। रिपोर्ट के लिए मैंने लोगों को रिक्वेस्ट भी किया था, उसके बाद मैंने साइबर सेल में भी इसकी रिपोर्ट दर्ज करवाई है, उनको भी अभी तक कोई रिवर्ट खास आया नहीं है फेसबुक का। तो अब समस्या ये है कि या तो ये अकाउंट डीएक्टिवेट करवा दें हम, या अगर रिकवर हो सकता तो, तो फिर बहुत ही बढ़िया, फिर तो तीन लाख के आसपास फॉलोअर्स है ही,
और वो भी वो भी जेन्युइन है हमारे जो आपको चाहते हैं।
जेन्युइन है, जेन्युइन है। तो तो अब ये समस्या है, तो ऐसा चलता रहता है।
हम्म जेन्युइन है।
लेकिन मैंने कोई परवाह मारी नहीं है छः सात महीनों से, मैंने लीगल
और मैं ये हाँ, मैं ये सोच रहा था भाई, मैंने कहा ac bhardwaj और नीचे साउथ के साउथ की मूवीज, मुझे लगा शायद जैसे ना कभी कोई बड़े कई लोग करते हैं कि चलो कुछ कंटेंट नहीं है तो ये डाल दिया, मैंने ऐसा तो हो नहीं सकता यार, भाई के शोज रोज होते हैं पर लेकिन उस चीज में मैंने दिमाग डाल दिया, मैंने ये क्या है मैं पूछना भूल गया था, लेकिन आपने क्लियर करा दिया।
नहीं नहीं, और मैं आपको बता दूं कि वो जो फॉलोअर्स है वो भी मेरे नहीं है बेसिकली।
हम्म
मेरे तो मैं तो पेज नया बनाया था, सोलह हज़ार फॉलोअर्स थे, सोलह हज़ार से पौने तीन लाख के आसपास वो मूवीज़ देख के लोगों के आए हैं। उसमें पचास पचास साठ साठ मिलियन में हर मूवी जा रही है, उसमें कम से कम पचास मूवीज़ उसने डाल दी है, और मूवीज़ डाल के फिर वो डिलीट कर देते हैं क्योंकि उनको पता है पैसा तो आ नहीं रहा।
हम्म हाँ
तो इसलिए हालांकि उनका भी कोई फ़ायदा नहीं, पर मैं चाह रहा हूँ कि इससे पहले कि कोई गलत चीज़ उसमें पोस्ट हो और जिस पे ब्लेम हम पे आए, तो इसलिए थोड़ा सा आप अगर चाहें तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं साइबर सेल में।
पोस्ट हो।
वैसे मैंने बात की है तो, पर अभी तक कोई रिवर्ट आया नहीं।
हम्म
बनेंगे फेक अकाउंट्स, इसके लिए ऐसे जल्दी से जल्दी आप अपना वेरीफाई करवा दें और बस फिर कोई कुछ नहीं कर सकता है।
हाँ, बहुत सारी बातें, बहुत सारा नॉलेज और समय का बिल्कुल पता नहीं लगा भाई, और आज बहुत ज़्यादा मज़ा आया।
<laughs>
मन तो ऐसा है कि बातें करते रहे, लेकिन आपके आगे के भी बहुत सारे बिजी शेड्यूल्स हैं और
लगे रहे और हम एक तो मिले कई सालों बाद ना, तो इसलिए ऐसा है कि अब मन तो ऐसे लगे रहे।
आ,
और आप बिलीव नहीं करोगे, मतलब हम हम आपस में इतना ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं कि मतलब ये मान के चलिए कि पता ही नहीं लगेगा कि रिकॉर्डर ऑन था कुछ था, और बाहर तारे नज़र आ जाएंगे।
<laughs> बहुत अच्छा लगा भाई आज, और तहे दिल से आपका धन्यवाद।
Thank you, thank you.
बस आखिरी में हमारा एक मैसेज आप हमारी ऑडियंस के लिए क्या देना चाहते हैं आप? कोई इंस्पायरेशन जो उभरते कलाकार है उनके लिए छोटा सा मैसेज, या बाकी सभी जनता के लिए आप दिल से क्या मैसेज देना चाहते हो?
मेरी ओर से तो मतलब मैं तो वैसे कौन होता हूँ मैसेज देने वाला, लेकिन इतना ज़रूर है मैं अनुभव से आपको कुछ एक चीज़ें बताता हूँ कि मेरा मानना ये, मैं हमेशा हर बार यही कहता हूँ कि अपने आप को थोड़ा सा नशे से दूर रखिए, क्योंकि हम हिमाचली होने के नाते आ, हम लोग बहुत ज़्यादा बदनाम हो रहे हैं बेसिकली, ख़ास तौर पर जो टूरिस्ट जो एरियाज़ है या टूरिज़्म के नज़रिए से जो जगह हैं, जैसे शिमला होगी, कुल्लू मनाली होगी, ऐसी जो जगह हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रचलन में ये चीज़ आ रही है। कुछ लोग यहाँ पे कर रहे हैं और कुछ लोग बाहर से आके यहाँ कर रहे हैं, तो बात एक ही है, बदनामी तो बेसिकली हिमाचल की हो रही है।
हम्म
तो प्लीज़ इसके लिए थोड़े से कड़े कदम उठाए जाएँ और इसके लिए आप काम करें। और सबसे पहले शुरुआत खुद से आप करें, थोड़ा सा नशों से आप दूर रहें, क्योंकि नशा आपको खुद को तो ख़राब करेगा ही करेगा, ना जाने कईयों की ज़िंदगी और भी ख़राब करेगा। और साथ ही साथ मैं आर्टिस्ट होने के नाते एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि अपने साथ जितने भी और आर्टिस्ट हैं, जब भी आपको मौका मिले औरों की हेल्प करने का, उनको सजेशन देने का, आपसे कोई हेल्प मांग रहा है कि आप उनको मोटिवेट करो, उनको गाइड करो, तो ज़रूर आप गाइड करें। हो सकता है आपकी एक बात से, एक गाइडेंस से वो कल के स्टार हों या कल के आपकी जो जगह है वो लोग आने वाले हैं, तो आपको याद करेंगे। और वाकई अगर अच्छी एक मोटिवेशन मिली होगी तो आपकी बहुत ज़रूरत है। तो कभी ये ना सोचें कि आप बहुत बड़े स्टार हो गए हैं, आप बहुत आगे निकल चुके हैं, अपने आप को इतना भी बड़ा ना समझें कि आप के सामने ईश्वर भी खुद को ऐसा समझे कि मैं तो बहुत छोटा हूँ आपके सामने, मैंने आपको पैदा किया है और आप मेरे से बड़े हो गए, तो उसके बाद आपका विनाश निश्चित है। तो ये अपना जो है ज़मीन से जुड़े रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरी बात, नशे से आप दूर रहें।
thank you so much.
Thank you.
और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सजेशन कमेंट में ज़रूर दें। भाई का एक बार तहे दिल से फिर से धन्यवाद।
और हाँ ज़रूर आप लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि ये लोग वाकई बहुत मेहनत कर रहे हैं।
और
अभी वाकई दो ढाई लाख जो सब्सक्राइबर्स है वो बहुत कम मुझे लग रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि जब मैं इनसे मिला था तब मेरा यूट्यूब चैनल शुरू तक नहीं हुआ था और इनके ऑलरेडी लाखों में सब्सक्राइबर्स थे। उसके बाद कुछ एक चीज़ें थी, गैप पड़ गया था, उसकी वजह से अभी मेरे वाले पे भी गैप है।
गैप,
तो करेंगे साथ में चीज़ें सॉर्ट करेंगे, तो आप ज़रूर इनको सपोर्ट करें और नई एक जर्नी शुरू की है podcast के रूप में, इसको सपोर्ट करें और ढेर सारी शुभकामनाएं आप सब लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल,
Thank you.
सलाम, thank you. So guys, आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। अगर आपके पास भी किसी तरह की कोई कहानी है तो आप मुझे मेरी Instagram की आईडी में मैसेज कर सकते हैं और मुझे अपनी स्टोरी भेज सकते हैं। अगर अच्छी लगती है तो हम उसे अपनी podcast में ज़रूर लेंगे। तो तब तक के लिए देखते रहिए the limitless talk only on the Klolstar. Bye bye.